हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Rk स्टडी पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। सो गाइज, आपका DBMS का क्लास लगभग समाप्ति की ओर है और मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ा भी दिया है। सो गाइज, जितने हमने पढ़ाए हैं उसी को रिवीजन कर लीजिए, उसी में से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। सो गाइज, आज से हम लोग अब स्टार्ट करेंगे DBMS के MCQ क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें आपका मल्टी चॉइस क्वेश्चन होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और इसमें हमने 200 question answer को टारगेट करेंगे और धीरे धीरे करके, ठीक है। तो आज हम आपके लिए कम से कम 15 से लेके 20 तक के क्वेश्चन आंसर लाए हुए हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो मिलती रहती है। तो गाइज, आपका मैराथन क्लास स्टार्ट हो गया है। आपके जो दोस्त हैं, फ्रेंड हैं, सारे को वीडियो शेयर कर सक कर दीजिए और सारे लोग को जल्दी से जोड़ दीजिए, ठीक है, जिसमें हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक गाइज फ्री Pdf के लिए हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। MCQ क्वेश्चन का पूरा आपको Pdf आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड होती है, तो वहाँ से आप फ्री कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरी बात दूसरी बात गाइज कि आपको वहाँ पे बुक भी अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। गाइज देखिए, यहाँ पे हमारा जो टारगेट है वो 200 अभी क्वेश्चन का है, जो लगभग हम लोग देखिए कितने दिन में ख़त्म कर लेते हैं। बहुत जल्दी हो सकता है तो ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। 200 क्वेश्चन का टारगेट लेके चलेंगे, ठीक है। सो गाइज, यहाँ पे सबसे पहले गाइज हमारा पहला जो क्वेश्चन है उसको पढ़ेंगे, इसके बाद आप नीचे कमेंट करके आंसर बताइएगा, ठीक है। सो जल्दी से आप लोग इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे। इन अ लार्ज DBMS, कह रहा है कि एक बड़े DBMS में होता है, देखिएगा, each user can access every sub schema, यानी प्रत्येक उपयोगकर्ता प्रत्येक उप स्कीमा तक पहुंच सकता है। दूसरा है आपका each sub schema contain every field in the logical schema. तीसरा है आपका each user can see only a small part of the entire database. और चौथा आपका ऑल ऑफ these है, ठीक है। फिर से सुन लीजिएगा हिंदी में कि एक बड़े DBMS में होता है प्रत्येक उपयोगकर्ता प्रत्येक उप स्कीमा तक पहुंच सकता है। दूसरा आपका वैकल्पिक है प्रत्येक उप स्कीमा में तार्किक स्कीमा में प्रत्येक क्षेत्र होता है। तीसरा है कि सी प्रत्येक उपयोगकर्ता पूरे डेटाबेस का केवल एक छोटा सा हिस्सा देख सकता है। चौथा है आपका ये सभी, माने जितने भी आप सभी पढ़े हैं वो सभी। तो जल्दी से कमेंट करके नीचे बताइएगा कि पहला क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से, ठीक है। तो गाइस चलिए, क्यों पहला क्वेश्चन है हमारा, उसका आंसर आपका सी है। कौन सा है? सी है, ठीक है। सी में हमारा क्या है गाइज, सी क्वेश्चन सी हमारा है कि प्रत्येक उपयोगकर्ता पूरे डेटाबेस का केवल एक छोटा सा हिस्सा देख सकता है एक बड़े DBMS में। अब गाइज यहाँ से कंफर्म हो गया कि एक बड़े DBMS में प्रत्येक उपयोगकर्ता है पूरे डेटाबेस का केवल एक छोटा हिस्सा देख सकता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे दूसरा क्वेश्चन हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे।
तो दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे गाइज कि लिखा है कि अ नेटवर्क स्कीमा, एक नेटवर्क स्कीमा होता है स्टोरेज डाटा इन टेबल, माने टेबल में डेटा स्टोर करने के लिए। दूसरा कह रहा है restrict the structure to a one to many relationship, माने संरचना के एक से कई संबंधों तक सीमित करने के लिए। फिर कह रहा है कि permits many to many relationship, माने कई से कई रिश्तों की अनुमति देने के लिए। हिंदी थोड़ा सा बहुत ही सरल है तो थोड़ा सा इंग्लिश से ही आप समझिएगा कि नन ऑफ these, माने इनमें से कोई नहीं। तो एक नेटवर्क स्कीमा क्या करता है गाइस, ध्यान से बताइए कि एक नेटवर्क स्कीमा क्या करता है। आपने जब नेटवर्क स्कीमा हम पढ़ा रहे थे तो उसमें हम आपको बताए थे, तो नेटवर्क स्कीमा क्या करता है, जल्दी से आंसर दीजिएगा, फटाफट से जल्दी से आंसर दीजिएगा, ठीक है। तो इसका भी आपका सी आंसर है, माने कई से कई रिश्तों की अनुमति देता है। माने यहाँ पे जो हमारा मेनी टू मेनी रिलेशनशिप था वो एक, एक नेटवर्क स्कीमा के अंतर्गत में होता है। अगला क्वेश्चन हम लोग चलेंगे जो सी हमारा है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है हमारा कि administrative supervision of database activities in the responsibility of the, माने कह रहा है कि डेटाबेस में गतिविधियों के प्रशासनिक पर्यवेक्षण की जिम्मेदारी किसकी होती है। डीबी मैनेजर, ठीक है, डीबी मैनेजर, डीपी मैनेजर, ठीक है, बी आपका डीपी है। तीसरा आपका वीपी या डीपी एडमिनिस्टर, तीसरा आपका और चौथा आपका डाटाबेस एडमिनिस्टर। तो जल्दी से आप आंसर देने की कोशिश करेंगे जल्दी से कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, तीसरा का ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, जल्दी से बताइएगा कि डेटाबेस में गतिविधियों के प्रशासनिक पर्यवेक्षण की जिम्मेदारी किसकी होती है, डीबी प्रबंधक की, कि डीपी प्रबंधक की, कि डीपी डीबी प्रशासन की, कि डेटाबेस प्रशासन की, किसका, जल्दी से बताइएगा। चलिए हम आपको अब आंसर दिखाते हैं। तो आपका जो है डेटाबेस प्रशासन, माने जो डेटाबेस एडमिनिस्टर होता है उसकी जिम्मेदारी होता है डेटाबेस के गतिविधियों को प्रशासनिक पर्यवेक्षण की जिम्मेदारी करना, ठीक है। अगला हम लोग पढ़ेंगे चौथा, ठीक है। तो चलिए चौथा फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिएगा कि अ फाइल कंसिस्ट ऑफ, माने एक फाइल के होते हैं। यहाँ पे पढ़ेंगे फील्ड एंड रिकॉर्ड, माने एक फाइल क्या कर, एक फाइल जो होता है वो क्या करता है। पहला है आपका कि फील्ड एंड रिकॉर्ड को स्टोर करता है, रिकॉर्ड एंड शॉर्ट्स को, या फील्ड एंड शॉर्ट्स को, या डाटाबेस एंड फील्ड्स को। यानी यहाँ पे कह रहा है कि एक फाइल के होते हैं, हिंदी में देख लीजिएगा हिंदी वाले, कि फील्ड और रिकॉर्ड को, या फिर रिकॉर्ड और प्रकार को, या फील्ड और प्रकार को, या डेटाबेस और फील्ड को। एक फाइल के क्या होते हैं, जल्दी से कमेंट करके नीचे बताइएगा, ठीक है। जल्दी से कमेंट कीजिए तो गाइज इसका हम आंसर आपको दिखाते हैं कि आपका जो आंसर है पहला है, यानी फील्ड और रिकॉर्ड को स्टोर करता है। एक फाइल क्या करता है, जहाँ पे एक फाइल होती है वहाँ पे हमारे एक फील्ड और एक रिकॉर्ड को स्टोर करता है। अगला क्वेश्चन चलेंगे जो हमारा पांचवा है। चलिए जल्दी से पांचवा क्वेश्चन का आंसर जल्दी से जवाब देने की कोशिश करेंगे। An entry in the telephone book can be compare to a, कह रहा है कि टेलीफोन बुक में एक प्रविष्ट की तुलना ए से की जा सकती है। यहाँ पे कह रहा है कि इसमें कौन से तुलना की जा सकती है टेलीफोन बुक में प्रविष्ट की। तो पहला है लिखा फील्ड, दूसरा है रिकॉर्ड, तीसरा है फाइल, चौथा आपका डेटाबेस है। तो इसमें किसको करेंगे, फील्ड को, रिकॉर्ड को, फाइल को या डाटाबेस को। टेलीफोन बुक में एक प्रविष्ट की तुलना ए से की जा सकती है, माने इनमें से कौन से से की जा सकती है, जल्दी से बताएंगे। सो गाइस जल्दी से नीचे कमेंट करके बताएंगे कि किस कौन सा आंसर सही हो सकता है। तो चलिए अब आपको हम आंसर दिखाते हैं कि आपका जो पांचवा है उसका आंसर आपका बी है, रिकॉर्ड को। जो टेलीफोन बुक होती है वो प्रविष्टि की तुलना आ, आपका रिकॉर्ड से करती है। किससे गाइज करती है, रिकॉर्ड से करती है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं जो हमारा छठवां है। ठीक है, चलिए तो छठवां हमारा है in a database a network structure. जल्दी से जवाब देंगे कि एक डेटाबेस में एक नेटवर्क संरचना होती है। यहाँ पे आपका है allow many to many relationship, माने पहला कह रहा है कि कई से अनेक संबंधों की अनुमति देता है। दूसरा कह रहा है कि is a physical representation of the data, माने डेटा के एक भौतिक प्रतिनिधित्व है। या फिर कह रहा है कि allow only one to relationship, यानी केवल एक से एक संबंध की अनुमति देता है, या वन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। अभी यहाँ पे हम लोग नेटवर्क स्कीमा पढ़े थे, ध्यान में रखिएगा कि एक डेटाबेस में एक नेटवर्क संरचना क्या होता है। जल्दी से जवाब दीजिएगा, नीचे कमेंट करके बताइएगा फटाफट से, हम जल्दी से आपको फिर आंसर दिखा देते हैं। तो जल्दी से जवाब दीजिएगा। तो यहाँ पे जो आपका है कि एक डेटाबेस में एक नेटवर्क की जो संरचना होती है कई से अनेक संबंधों की अनुमति देता है, यानी allow many to many relationship. In a database a network structure allow many to many relationship. Okay, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला हम पढ़ेंगे सातवां। ठीक है, तो सातवां जल्दी फटाफट आंसर देंगे। लिखा है कि which of the following is at the highest level in the hierarchical of data organization, माने निम्न में से कौन सा डेटा संगठन के पदानुक्रम में उच्चतम स्तर पर है। जल्दी से बताइएगा कि निम्न में से कौन सा डेटा संगठन के पदानुक्रम में उच्चतम स्तर पर है? इसमें से सबसे पहला कह रहा है कि डेटाबेस या डेट आपका डेटा बैंक, डेटा फाइल या डेटा रिकॉर्ड किसको करता है, उच्चतम स्तर पर किसको रखता है? जल्दी से जवाब दीजिएगा। आपका उम्मीद है कि आप सही आंसर दे रहे हैं। ठीक है, तो चलिए हम आपको आंसर दिखा देते हैं कि जो सातवां आंसर है हमारा डेटाबेस, कौन सा है? डेटाबेस। माने हम लोग को जो डेटा संग्रह होता है वो डेटाबेस के अंतर्गत में होता है, जो उच्च स्तर पे होता है। ठीक है, तो पहला आंसर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। आठवां हम लोग चलिए बात करते हैं फटाफट से। आठवां हमारा, आठवां है हमारा which language is use by most of DBMS for helping their use to access data. So guys आपका आठवां जो क्वेश्चन है, अधिकांश DBMS में अपने उपयोगकर्ता को डेटा एक्सेस करने में मदद करने के लिए किस भाषा का उपयोग करते हैं? फिर से ध्यान से सुन लीजिएगा, which language is use by most of DBMS for helping their user to access data. अधिकांश DBMS में अपने उपयोगकर्ता को डेटा को एक्सेस करने में मदद करने के लिए किस भाषा का उपयोग करते हैं? H L L query language, S Q L और फोर जी एल। तो आपका यहाँ पे खुद आप जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, बहुत ही सिंपल आपका क्वेश्चन है कि जो अधिकांश DBMS होते हैं वो किस भाषा का यहाँ पे आ, किस भाषा का उपयोग करते हैं। तो चलिए जल्दी से कमेंट करके नीचे बताइएगा, इसका हम आंसर आपको बताते हैं जल्दी से। तो हमारा जो DBMS है ये हमारा एक क्यूरी लैंग्वेज है। कौन सा? क्यूरी लैंग्वेज, यानी किसको सपोर्ट करता है? क्यूरी लैंग्वेज को। तो ये हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि आपका जो एसक्यूएल है उसमें भी आपका क्यूरी लैंग्वेज ही आता है। ठीक है, एसक्यूएल जब पूछा जाएगा तो यहाँ पे आपका क्या क्यूरी लैंग्वेज ही पूछा जाएगा। ठीक है, जैसे कि एसक्यूएल में आ, क्या बोलते हैं, कौन सी भाषा उपयोग होती है तो क्यूरी लैंग्वेज की। ठीक है, क्योंकि इसमें क्यू एल लगा है लास्ट में, यानी यह आप स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज, इसका फुल फॉर्म क्या होता है एसक्यूएल का? स्ट्रक्चर क्यूरी लैंग्वेज होता है। तो ये कौन सा लैंग्वेज हुआ? एसक्यूएल क्यूरी लैंग्वेज। इसीलिए यहाँ पे हम लोग यहाँ पे लैंग्वेज पूछा है कि अधिकांश जो DBMS होते हैं उपयोगकर्ताओं को डेटा एक्सेस करने में मदद करने वाली भाषा का जो उपयोग होता है उसको हम लोग क्यूरी लैंग्वेज के नाम से जानते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है नौवां, नौ नंबर चलते हैं जल्दी से। सो गाइज हमारा ये नौवां क्वेश्चन है, तो जल्दी से फटाक से आंसर बताइएगा। द रिलेशन डेटाबेस मैनेजमेंट माने RDBMS में system manage data in more than one file at once, how to do it organize these files. कह रहा है कि रिलेशन डेटाबेस मैनेजमेंट में माने आर DBMS में सिस्टम एक बार में एक से अधिक फाइल में डेटा को मैनेज करता है, यह फाइल को कैसे व्यवस्थित करता है, माने रिलेशंस द्वारा, टेबल्स द्वारा, टपल्स द्वारा, बोथ मतलब ए एंड बी। तो ध्यान में दीजिएगा गाइस, जो हमारा आर DBMS होता है उसमें रिलेशंस भी होते हैं और टेबल्स भी होते हैं, ठीक है। तो क्या इसमें हम लोग कौन कौन सा आंसर, इसका कौन सा आंसर होगा, जल्दी से आंसर जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर कौन सा होगा, ठीक है। तो इसका आंसर चलिए हम आपको दिखा देते हैं, आपको हिट भी दे दिए हैं तो आपने समझ गया होगा कि हमारे रिलेशंस भी होते हैं और टेबल्स भी होते हैं, यानी रिलेशन में ही टेबल होते हैं, इसलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, both A and B, D option सही हो जाएगा। माने जो हमारा आर DBMS होता है, relational database management system जो होती है, उसमें अधिकांश फाइलें डेटा को मैनेज करने के लिए हम लोग रिलेशंस टेबल्स का यूज करते हैं, ठीक है। सो गाइज चलिए जल्दी फटाक से चलते हैं दसवां क्वेश्चन हमारा। तो दसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, तो जल्दी से इसका आंसर देने की कोशिश करेंगे। अ टेबल कंसिस्टेड ऑफ माने एक तालिका के होते हैं, जल्दी से जवाब देंगे। एक तालिका में क्या क्या होते हैं guys, row and cells, row and column, field and column, none of these. पंक्ति और कोशिकाएं, पंक्ति और स्तंभ, फील्ड और कॉलम, इनमें से कोई नहीं। तो आपको उम्मीद है कि इसका आंसर आप सभी को पता है, तो जल्दी से कमेंट कीजिएगा, नीचे जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो आपको सभी लोगों को पता है, तो चलिए आपको दिखा देते हैं कि इसका आंसर क्या है, ठीक है। तो गाइज आपका जो इसका आंसर है बी है, बी माने रो और कॉलम। एक टेबल में क्या-क्या होते हैं गाइज, रो एंड कॉलम होते हैं, तो आपका बहुत सही आंसर है, ठीक है। तो गाइज अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा। A command that lets you change one or more field in a record is. कहने का मतलब है कि एक कमांड जो आपको एक रिकॉर्ड में एक या एक से अधिक फील्ड बदलने की सुविधा देता है वो कौन सा है? लुक अप, इंसर्ट, मॉडिफाई या नन ऑफ these. जल्दी से आंसर दीजिएगा, अगर आपने एसक्यूएल पढ़ा है तो इसका जल्दी से आंसर दे सकते हैं, ठीक है। यानी एक कमांड जो आपको एक रिकॉर्ड में, माने कोई एक रिकॉर्ड है टेबल के अंतर्गत में, उसको एक या एक से अधिक फील्ड बदलने की जो सुविधा देता है, एक या एक से अधिक फील्ड को सुविधा बदलना मतलब बदलने की जो सुविधा देता है वो कौन सा करता है। तो आप गल, आप उम्मीद है गाइज कि आपने इसका आंसर दे चुका है होंगे, ठीक है। सही आंसर तो आपने समझ गया होगा, तो जल्दी से इसका रिप्लाई देंगे, कमेंट कीजिएगा। तो इसका गाइज आंसर आपका सी है, कौन सा? मोटिफाई। मोटिफाई के अंतर्गत में हमारा जो रिकॉर्ड होते हैं उनको एक या एक से अधिक फील्ड्स को बदलने की सुविधा प्राप्त करता है, जिसे हम लोग हिंदी में संशोधित कहते हैं। क्या कहते हैं? संशोधित। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका इलेवेंथ का सी सही हो जाएगा।
अगला यहाँ पे चलिए बारहवां देखेंगे। इसी टाइप के आपके गाइज क्वेश्चन बोर्ड में आने वाले हैं, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है अ database management system, माने एक डेटाबेस प्रबंध प्रणाली में होता है, is a collection of program for managing data in a single file. कह रहा है कि एक फाइल में डेटा प्रबंध के लिए कार्यक्रमों का एक संग्रह, या फिर कह रहा है कि can do more than a record management system, माने एक रिकॉर्ड प्रबंध प्रणाली से अधिक कर सकता है। या फिर अगला है कि अलाउ, यहाँ पे आपका दिया गया allow simultaneous access to multiple file, माने एक एकाधिक फाइल तक एक साथ पहुंच की अनुमति देता है। लास्ट में आपका बोथ बी एंड सी दिया है, यानी बी और सी दोनों में से कौन सा होगा, बी और सी दोनों होगा या तो फिर इनमें से कोई एक होगा। जल्दी से बताइए कि एक डेटा प्रबंध प्रणाली में कौन-कौन से हो सकते हैं। तो I hope guys कि आपने समझ गया होगा क्वेश्चन और आप आंसर भी सही दे रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए आपका आंसर हम आपको शो करा देते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे आपका गाइज आंसर हो जाएगा जो लास्ट आपका है डी, यानी बी और सी एक रिकॉर्ड प्रबंध प्रणाली से अधिक कर सकता है और एकाधिक फाइलों तक एक समान पहुंच की अनुमति भी दे सकता है एक डेटा प्रबंध प्रणाली, ठीक है। देखिए गाइस, इस टाइप के क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं उसमें अगर दो ऑप्शन लास्ट में दिए रहते हैं तो अधिकतर सही होने का चांस यही होता है, क्योंकि अभी आपने दो क्वेश्चन देखा और दोनों में इस जो इस टाइप के क्वेश्चन थे ए बी करके ऐसे करके कि इन दोनों में से दोनों सही होगा, तो इस टाइप के आंसर बहुत ज़्यादा सही होते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आप इसी तरह के क्लिक करेंगे जो आपका बोथ दिया रहेगा, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है सही उत्तर तब के तब की बात है, ठीक है। अगला हमारा जो क्वेश्चन है, अगला हमारा क्वेश्चन है तेरह नंबर, ठीक है। तो देखिएगा तेरह नंबर हम लोग जल्दी से करेंगे। देखिएगा, the physical location of a record is determined by a mathematical formula that transformation a file key into a record location in A और then N दिया गया है। माने एक रिकॉर्ड का भौतिक स्थान एक गणितीय सूत्र द्वारा निर्धारित किया जाता है जो एक फाइल कुंजी को एक रिकॉर्ड स्थान में ए तथा एन में बदल देता है। यहाँ पे कह रहा है कि सीक्वेंशियल फाइल होता है या हेडसेट फाइल होता है, इंडेक्स फाइल होता है, बीट्री फाइल होता है। कौन सा फाइल होता है जल्दी से यहाँ पे कमेंट करके बताएंगे, नीचे से नीचे जल्दी कमेंट करके बताएंगे कि एक रिकॉर्ड का भौतिक स्थान एक गणितीय सूत्र द्वारा निर्धारित किया जाता है जो एक फाइल कुंजी को एक रिकॉर्ड स्थान में ए तथा एन में बदल देता है। तो क्या होगा, सीक्वेंशियल फाइल हो जाएगा माने अनुक्रमिक फाइल। दूसरा हम लोग हेडसेट फाइल माने हैश की गई फाइल, दूसरा है इंडेक्स फाइल अनुक्रमित फाइल और बी ट्री फाइल। कौन सा होगा जल्दी से बताइएगा नीचे कमेंट करके, हम इसको आपको आंसर दिखा रहे हैं, ठीक है।
तो आप मैच करा लीजिएगा सही है कि नहीं। आपका आंसर बी है, यानी यहाँ पे हैशसेट फाइल माने हैश की गई फाइल जो होती है वो रिकॉर्ड के भौतिक स्थान एक गणितीय रूप द्वारा उसको एक फाइल कुंजी में रिकॉर्ड में ए तथा एन में बदल देता है। सो गाइज अगला क्वेश्चन हम लोग चलेंगे जो चौदह नंबर है आपका। फटाफट आंसर दीजिएगा चौदह नंबर को कि information can be transferred between DBMS and A, माने सूचना DBMS और ए के बीच स्थानांतरित की जा सकती है। तो बताइए इसमें से कौन सा, graphical programs, word processor program या स्पीड सीट प्रोग्राम या ऑल ऑफ these. माने ग्राफिक प्रोग्राम, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि जो हमारा सूचना DBMS और ए के बीच स्थानांतरित की जा सकती है, इनमें से कौन सा आंसर है। जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे, फटाफट से नीचे कमेंट करेंगे जल्दी से। तो हम आपको यहाँ पे आपको शो करा रहे हैं आपका जो आंसर है, ठीक है। यहाँ पे आपका जो आंसर है गाइज डी है, माने हम लोग यहाँ पे ग्राफिक प्रोग्राम भी कर सकते हैं, वर्ड प्रोसेस प्रोग्राम भी और स्पीड सीट कार्यक्रम भी, ठीक है। माने स्पीड सीट प्रोग्राम भी DBMS और ए के बीच जो सूचना होती है उसको स्थानांतरित ईजिली हम लोग कर सकते हैं। आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, चलिए फटाफट से इसको बताने की कोशिश करेंगे। आज का हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है हमारा कि द मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम माने एम आई एस जिसको बोलते हैं, structure with one main main computer system use called. कहने का मतलब है कि एक मुख्य कंप्यूटर प्रणाली के साथ प्रबंधन सूचना प्रणाली माने एम आई एस संरचना जिसे हम कहते हैं वो क्या है। यहाँ पे देखिएगा आंसर दीजिएगा कि केंद्रीय केंद्रीकृत एम आई एस संरचना माने सेंट्रलाइज एम आई एस स्ट्रक्चर बोलेंगे कि यहाँ पे बोलेंगे हम लोग विकेंद्रीय एम आई एस संरचना, वितर-, वितरित एम आई एस संरचना, पदानुक्रमित एम आई एस संरचना। कौन सा बोलेंगे जल्दी से बोलिएगा कि आपका जो आपका the file sorry the management information system structure with one main computer system is called a, यानी यहाँ पे सेंट्रलाइज्ड एम आई एस स्ट्रक्चर होगा या डिस डिसेंट्रलाइज एम आई एस स्ट्रक्चर या distributed M I S structure या hierarchical M I S structure, कौन सा होगा इसमें से जल्दी से आंसर देने की कोशिश करेंगे, नीचे जल्दी से कमेंट करेंगे, ठीक है। तो चलिए आपको लास्ट जो हमारा आज का सवाल है उसको हम आपको शो करा देते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे आपका जो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है उसका आंसर है आपका ए, माने यहाँ पे हमारा जो केंद्रीय ए एम ए मतलब एम आई एस स्ट्रक्चर है यानी सेंट्रलाइज्ड एम आई एस स्ट्रक्चर है वो हमारा एक कंप्यूटर यानी एक मुख्य कंप्यूटर प्रणाली के साथ प्रबंध सूचना प्रणाली का संरचना कहते हैं, ठीक है। तो आज का बस यही पंद्रह नंबर, पंद्रह तक क्वेश्चन करेंगे, इसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। तो आई होप गाइज कि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर आपको आ भी रहे थे और आपने अच्छा आंसर भी दिया होगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपके लिए ऐसे हम क्वेश्चन लाते रहेंगे। फ्री Pdf के लिए टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, Rk स्टडी 2.0 या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिल जाएगा, ठीक है। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।